कुछ लोग अगर ये मानते हो कि आगे देखा जाएगा तो कम से कम वो मुझे पहचान ले देश आजाद हुआ तब से अब तक का आपका कच्चा चिठ्ठा मैं खोड़ दूँगा जिनके पांदे बेहिमानिका है वो मानके चले कागज का टुकड़ा है वो ज्यादा कोशिश न करें ज्यादा कोशिश न करें वरना सरकारी मैं इसके लिए अगर एक लाख नएन लड़कों को नोकरी देनी पड़ी दूँगा और को इसी काम में लगाऊंगा लेकिन देश को देश में ये सारा कारोबार बंद चल रहा है उसको बंद कर रहा है और अब लोग मुझे समझ गए हैं इतने दिन उनको समझ नहीं आया लेकिन ज़रा ये डोज ज़्यादा आया तो समझ आया लेकिन ये एंड नहीं है ये पुरण विराम नहीं है मैं आद खुल करके कहता हूँ ये पुरण विराम नहीं है देश में बसाचाग बेइमानी बंद करने के लिए मेरे दिमाग में और भी कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं ये आने वाले हैं ये इमानदार लोगों के लिए मैं कर रहा हूँ जी देश के गरीब लोगों के लिए कर रहा हूँ महनत करके जिन्दी की गुजार रहे हैं उनको अपना घर मिले उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले उनके घर में बुजूर्गों को अच्छी दवाई मिले इसके लिए मैं कर रहा हूँ मुझे मुझे गोवावाशियों के आशिरवाद चाहिए आप खड़े हो करके खड़े हो करके ताली बजा करके मुझे आशिरवाद देश देश देखेगा देश देखेगा इमानदार लोग इस देश में इमानदार लोगों की कमी नहीं है इस देश में इमानदार लोगों की कमी नहीं है आईए आईए इमान्दारी के इस काम में मेरा साथ दीजिए साबस साबस मेरे गोवा के प्यारे भाईयो बेनो मैं आपको सर जुका करके नमन करता हूँ यह सिर्फ गोवा नहीं यह सिर्फ गोवा नहीं यह हिंदुस्तान के हर इमान्दार की आवाज है हिंदुस्तान के हर इमानदार की आवाज है भायो भेनो मैं जानता हूँ मैंने कैसे कैसी ताकतों से लड़ाई मोल ली है मैं जानता हूँ मैं जानता हूँ कैसे कैसे लोग मेरे खिलाब हो जाएंगे मैं जानता हूँ सतर साल का उनका मैं लूट रहा हूँ मुझे जिन्ना नहीं छोड़ेंगे मुझे बर्बाद करके रहेंगे उनको जो करना है करे पचास साथ भाईो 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 पचास दिन पचास दिन मेरी मदद करे देश पचास दिन मेरी मदद करे जोड़ से तालियों के साथ मेरे इस वाद तो फितार कीजिया